आज के kitchen tips बहुत ही ज़्यादा यूनिक होने वाले हैं और आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगने वाले हैं और कुछ नया तरीका भी हम सीखने वाले हैं क्योंकि आज का kitchen tips है बहुत ही खास। तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिए।
Hello everyone, Indian vlogger Pinki channel में आप सभी को स्वागत है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
आज का मेरा पहला टिप बहुत ही खास है, तो इसलिए हमने ले लिए हैं नहाने वाला डेटॉल साबुन। आपके पास जो भी साबुन है आप ले लीजिएगा, यानी कि किसी भी ब्रांड का साबुन आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। अभी साबुन को ना ग्रेट कर लीजिएगा। तो देखिए पूरा साबुन का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे, बस हमें दो से तीन चम्मच के करीबन इस तरह से ग्रेट किया हुआ साबुन चाहिए। तो देखिए इतना क्वांटिटी का चाहिए। अभी इसको दूसरे बाउल में मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है और अभी मैं इसमें ऐड करूँगी खौलता हुआ गर्म पानी। बहुत ही ज़्यादा गर्म पानी इसमें ऐड कीजिएगा ताकि जो सोप है ना वो अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए, अच्छे से मेल्ट होना शुरू हो जाए। तो इसका मैं बनाने वाली हूँ होममेड हैंड वॉश। दो तीन वीडियो में मैंने देखा कि बस ग्रेट किया हुआ साबुन में गर्म पानी ऐड कर दिए और बस हैंड वॉश बन के तैयार हो गया, जो बिल्कुल गलत तरीका है। इस तरीके से कभी भी हैंड वॉश नहीं बन सकता है। तो इसमें और एक चीज़ हमें ऐड करना पड़ेगा, वो है ग्लिसरीन। ग्लिसरीन आपको इजीली मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। तो दो चम्मच ग्लिसरीन इसमें ऐड कर दीजिए और अच्छे से मिला दीजिए। अच्छे से मिलाने के बाद इसको ठंडा होने के लिए रख दीजिए। जब तक ये ठंडा हो जाए तब तक बस आधा घंटा या 40 मिनट के अंदर ये ये ठंडा हो जाएगा। लेकिन हाँ, इसमें आप ग्लिसरीन ज़रूर ऐड कीजिएगा क्योंकि ग्लिसरीन के बिना हैंड वॉश नहीं बन सकता है, तो इसीलिए ग्लिसरीन इसमें ऐड करना ही करना है। और ठंडा होने पे इसका कंसिस्टेंसी आप देख ही सकते हैं काफ़ी थिक हो चुका है, यानी कि मार्केट वाला हैंड वॉश बनके तैयार हो चुका है। है ना फ्रेंड्स, एकदम मार्केट जैसा हैंड वॉश, बिल्कुल मार्केट जैसा बनेगा अगर आप इस तरह से हैंड वॉश बनाते हो तो। तो आपके पास अगर कोई भी मतलब हैंड वॉश का खाली बोतल है तो आप उसमें भर के रख सकते हैं। मेरे पास तो नहीं था, इसीलिए स्प्रे बोतल में इस तरीके से मैं इसको डाल रही हूँ। और डालते टाइम देख ही सकते हैं इसका कंसिस्टेंसी जैसे मार्केट से हम खरीद के लेके आते हैं ना, सेम इसी तरह से बनेगा। तो फ्रेंड्स देखिए कितना सारा हैंड वॉश बनके तैयार हो चुका है। जस्ट साबुन का एक टुकड़ा मैंने लिया था, दो तीन चम्मच ग्रेट किया हुआ साबुन लिया था, उसी में इतना सारा हैंड वॉश बनके तैयार हो चुका है। तो चलिए अब मैं आपको हाथों में अप्लाई करके दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स जब ये निकल रहा है तो आप देख ही सकते हैं जैसे मार्केट वाला होता है ना, सेम इसी तरह से बनेगा और किसी को थोड़ा सा भी ना भनक नहीं लगेगा कि ये आप घर पर बनाए हो। तो आप भी इस तरह से बनाइएगा और थोड़ा सा साबुन में इतना सारा हैंड वॉश बनके तैयार हो जाएगा। ये मेरा पूरा मंथ चल जाएगा। जब हम दूध को बॉयल करते हैं, दूध बॉयल होने के बाद इसको ठंडा करने के लिए हम kitchen में ही रखते हैं। ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा, फिर उसके बाद ही हम इसको फ्रिज में रखते हैं। तो इस तरह का लीड से है इसको हम कवर तो कर देते हैं, जाली वाला लीड हो गया है या तो फिर नॉर्मल सो जो लीड आता है उससे भी अगर कवर करते हैं, लेकिन हमें डर लग रहता है कि बिल्ली आके इसमें मुंह ना डाल दे। तो इसके लिए बहुत बढ़िया ट्रिक, आप क्या कीजिए, आप ले लीजिए क्लोथ क्लिप, जो कपड़े सुखाने वाला क्लिप होता है ना, वही वाला ले लीजिए और इस तरह से लीड में आप इसको लगा दीजिए।
तो इस तरह से लगाने से लीड देखिए बहुत ही टाइट हो जाएगा और बिल्ली वगैरह या तो फिर कोई भी जानवर अगर आएगा ना तो इसमें मुंह नहीं डाल पाएगा। I hope कि ये टिप आपको यूज़फुल लगी है। मेरे घर में ऐसा वाला एक पुराना पाइप पड़ा हुआ था तो मैंने सोचा इसका एक डीआईवाई बना के एक ऑर्गेनाइज़र बना लेती हूँ। पुराना पाइप था तो मैंने सोचा इसका यूज़ भी हो जाएगा। आप चाहें तो आप, आपके घर में अगर फॉइल पेपर है वो ख़त्म होने पे जो रोल बचा हुआ रहता है ना उसका भी यूज़ आप ले सकेंगे। तो इसको तीन टुकड़ों में मैंने काट लिया है, मतलब तीन हिस्सों में काट लिया है। उसके बाद ना इसका किनारों में देखिए इस तरह से हम ग्लू चिपकाएंगे, ग्लू लगाएंगे चिपकाने के लिए। और इसका बेस एक तैयार कर लिया है। और इसको मैंने कैसे तैयार किया है, जो कार्टून का कार्डबोर्ड आता है ना उसी को यूज़ में लेके इसका बेस मैंने तैयार कर लिया है। राउंड शेप में उसको कट करके फिर एल्यूमिनियम फॉइल से इसको कवर कर दिया है ताकि वो छुप जाए और देखने में भी खूबसूरत लगे। और देखिए ये वाला जो पाइप मैं चिपका रही हूँ इसको मैंने डेकोर वगैरह नहीं किया है क्योंकि ये प्योर वाइट था, देखने में अच्छा लग रहा था तो मैंने सोचा इसको हम डेकोर नहीं करते हैं। आप चाहें तो इसको डेकोर कर सकते हैं। आपके पास अगर दूसरा वाला पाइप हो या किसी चीज़ को यूज़ में लेके इस तरह से आप बना रहे हैं तो उसको अच्छे से डेकोर भी कर सकते हैं, जो देखने में सुंदर लगेगा। तो ये बन के तैयार हुआ है चूड़ी स्टैंड। इसमें हम चूड़ी को ऑर्गेनाइज करके रखेंगे। बस इसको छोड़ ड्राई होने के लिए हम छोड़ेंगे दो घंटे के लिए। दो घंटे के बाद ये अच्छे से ड्राई तो हो ही चुका है और साथ ही साथ मेरा जितना भी चूड़ी है उसको मैं इस तरह से इस पर रख रही हूँ। कितना खूबसूरत लग रहा है देखिए तो। और इसको मैं अपना ड्रेसिंग टेबल में रखूँगी, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। आप चाहें तो थोड़ा सा बड़ा भी बना सकते हैं, जैसे पाइप मैंने छोटा-छोटा काटा है ना, आप उसको बड़ा साइज़ में भी काट के और उसका बेस को थोड़ा सा बड़ा कर लीजिएगा। तीन लगाई हूँ, उसके जगह आप चार पाँच लगा दीजिएगा। तो इस तरह से आप बहुत बढ़िया सा एक चूड़ी स्टैंड बना सकते हैं घर में बिना खर्च। I hope कि ये टिप आपको यूज़फुल लगी है, इसके लिए एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। अब मैं आपको एक नुस्खे बताऊंगी जो बहुत ही असरदार है और लगभग फ्री में बनने वाला है, क्योंकि इसके लिए जो जो इंग्रेडिएंट हमें चाहिए होगा वो हमारे kitchen में ऑलरेडी मौजूद रहता है। तो इसके लिए सबसे पहले आप ले लीजिएगा लहसुन का तीन चार कलियाँ और छोटा वाला जो ग्रेटर होता है ना उसी से इसको ग्रेट कर लीजिएगा, क्योंकि लहसुन का पेस्ट हमें नहीं चाहिए, इस तरह से थोड़ा सा दरदरा चाहिए, जिस वजह से छोटा वाला जो ग्रेटर है ना उसी से ग्रेट कर लीजिएगा। और अब हम इसमें ऐड करेंगे नारियल का तेल, और बस थोड़ा सा ही चाहिए, थोड़ा सा ही नारियल का तेल ले लीजिएगा। अगर आपके पास कैस्टर ऑयल है तो आप वो ले लीजिएगा, उससे आपको और अच्छा रिजल्ट मिलेगा। फिर उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पिघला हुआ मोम, यानी कि मोमबत्ती को पहले आप जला लीजिए, उसके बाद जो पिघलता हुआ मोम है ना वही वाला चाहिए। तो जैसे ही मोम पिघल के नीचे प्लेट में आएगा और साथ ही साथ आप इस तरह से चम्मच की मदद से इसको मैश कर दीजिएगा, तो बहुत ही अच्छे से ना मैश हो जाएगा। नहीं तो वह ठंडा होने पे ना वो प्लेट में ही चिपका रह जाएगा, अच्छे से मैश नहीं हो पाएगा। तो बस इसी तरह से आप इसको मैश कर दीजिएगा। फिर हम इसमें ऐड करेंगे हनी, थोड़ा सा ही हनी इसमें ऐड कर दीजिएगा। और अगर आप पूछेंगे कि अगर मोमबत्ती को हम ग्रेट करके डालें तो चलेगा, तो नहीं, ऐसा नहीं चलेगा, क्योंकि देखिए पिघला हुआ जो मोम है ना वही चाहिए, तो इसीलिए मोमबत्ती को जला के इस तरह से पिघल के फिर आप ले लीजिएगा।
तो बस देखिए ये तैयार हो चुका है। अब हम इसको लगाएंगे पैर का या हाथों का उंगली साइड में आप देखे होंगे, खास करके बरसात के मौसम में या तो फिर पानी में जो लोग ज़्यादा टाइम काम करते हैं ना, पानी का ज़्यादा टच होने की वजह से वाइट कलर का फंगल इन्फेक्शन होने लगता है और जिससे कि ना बहुत ही जलन खुजली होते हैं, तो हम बहुत ही परेशान रहते हैं। तो इससे बचने के लिए यानी कि इसको ठीक करने के लिए ये वाली नुस्खे को आप अपना सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इससे आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा और इससे अच्छा दवाई नहीं हो सकता है, क्योंकि देखिए ये घरेलू नुस्खा है, तो जिस वजह से इसको आप ट्राई कर सकते हैं। अगर हाथों का जो उंगली है उस पर अगर हो तो वहाँ पे भी आप लगा सकते हैं। आधा घंटे के लिए इसको लगा के रखें और इसको दो तीन बार लगाने के बाद आपको असर दिखना शुरू हो जाएगा। I hope कि टिप यूज़फुल लगी है, तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मेरी अगली टिप है अगरबत्ती को लेके। अगरबत्ती तो हम घर में जलाते ही हैं, अगरबत्ती से घर का नेगेटिविटी दूर होता है, लेकिन होता क्या है, जिस जगह पे हम अगरबत्ती को जलाते हैं उसका सरफेस बहुत ही गंदा हो जाता है अगरबत्ती का वेस्टेज गिर के। तो इससे बचने के लिए आप क्या कीजिए, नारियल का जो शेल है यानी कि नारियल का खोल आप ले लीजिए और नारियल खोल को इस तरह से एक कंटेनर के ऊपर रखें और उसके बाद अगरबत्ती को आप सेट करके फिर आप जलाएं। उसके बाद आप देखेंगे कि अगरबत्ती का जितने भी वेस्टेज है ना वो नारियल का खोल में गिरेगा, इससे कि सरफेस गंदा नहीं होगा। इस तरह से आप भी ट्राई कर सकते हैं। I hope कि ये टिप आपको यूज़फुल लगी है और आपको बहुत पसंद भी आया है, तो इसके लिए एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मेरी जो अगली टिप है वो है काली चना को लेके। तो जब भी हम रात के टाइम काली चना को फूलने के लिए छोड़ते हैं, उसके बाद सुबह के टाइम इसका जो पानी है इसको फेंक के इसका घुगनी या तो फिर सब्जी वगैरह बना लेते हैं। लेकिन क्या आपको पता है काली चना का जो ये पानी है ना, जिससे मतलब फूलने, जिस पानी से आप फुलाते हैं चना को, वो वाला पानी में बहुत ही न्यूट्रिशन रहता है, तो इसको फेंकना नहीं चाहिए, इसको यूज़ में लेना चाहिए। अगर आप इसको पी पाएंगे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप इस पानी को नहीं पी सकते हैं तो आप क्या कीजिए, आटा गूंदते टाइम इस पानी का यूज़ लिया कीजिए, या तो फिर अगर सब्जी वगैरह बना रहे हैं तो सब्जी में डाला कीजिए इस पानी को, क्योंकि इस पानी में बहुत ही न्यूट्रिशन रहता है, तो इसको कभी भी नहीं फेंकना चाहिए। I hope कि ये टिप आपको यूज़फुल लगी है। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। I hope कि आज का वीडियो आप सबको बहुत पसंद आया है। वीडियो पसंद आने पे लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching.